Friends, welcome to my YouTube channel Anjum knitting. आज हम आप लोगों के लिए Multicolour में पैटर्न लेकर आए हैं। ये हमने नीचे से बॉर्डर बना लिया है, यहाँ से इसके ऊपर से दूसरा कलर ऐड करके पैटर्न बनाएंगे। यहाँ पे हम अपना डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे। यहाँ से ये नीचे से हमने बॉर्डर बना लिया है। बॉर्डर बनाने के बाद यहाँ से अपना पैटर्न स्टार्ट करेंगे। इसमें हम अब ये ग्रीन कलर ऐड करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको इसी तरह से नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। घंटी दबाना बिल्कुल मत भूलें, लाइक करें। अब यहाँ से हम दूसरा कलर ऐड करेंगे इस तरह से। अब यहाँ पे हम दूसरा कलर ऐड करेंगे तो ऐड करेंगे तो यहाँ पे पहला फंदा भी स्टिच करेंगे, दूसरा फंदा, तीन तीन फंदों का पैटर्न है, थ्री थ्री प्लस वन करके एक फंदा हम स्लिप करेंगे, तीन फंदा सीधा बुनेंगे इस तरह से, एक दो तीन, एक फंदा स्लिप करेंगे। इस पैटर्न को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। बच्चों के स्वेटर में अप्लाई करेंगे तो बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा, बहुत सुंदर डिजाइन है, बहुत इजी भी है। ये तीन तीन फंदे हम बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, इसी तरह से एक फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे, दो तीन, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा सीधा बुनेंगे। इसी तरह से हम फर्स्ट रो कंप्लीट करेंगे बुनकर। फर्स्ट रो हमने राइट साइड से बुन लिया है, ये देखिए फर्स्ट रो। अब सेकेंड रो बैक साइड से रॉन्ग साइड से उल्टी की साइड दूसरी सिलाई हमारी है। तो यहाँ पे धागा पीछे की साइड करेंगे। ये तीन फंदा जो हमने ग्रीन कलर से बुना था इसको हम सीधा बुनेंगे, बैक साइड से सीधा बुनेंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदा यहाँ पे सीधा बुनेंगे, बैक साइड से भी हम सीधा ही बुनेंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे। इसी तरह से सेकेंड रो दूसरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। ये हमने बैक साइड से भी दूसरी सिलाई बुनकर कंप्लीट कर ली है। इस तरह से उल्टा उल्टा बनकर आएगा आगे की साइड से। अब इसमें हम ये वाइट वाला कलर दो सिलाइयाँ बुनेंगे, दो दो सिलाइयों का पैटर्न है, दो सिलाइयों में हमारा कलर चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पर फिर वही वाइट वाला बेस कलर जो हमारा है उसी को हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे एक फंदा ये ग्रीन वाला स्लिप करेंगे, बीच वाला फंदा एक हम इधर का फंदा लेंगे, एक राइट का एक लेफ्ट का, बीच में वाइट वाला, इन तीनों को हम सफ़ेद वाले कलर से बुनेंगे, वाइट कलर से, इस तरह से। फिर एक फंदा बीच वाला स्लिप कर लेंगे, फिर तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे। इसी तरह से हम तीसरी सिलाई थर्ड रो बुनकर कंप्लीट करेंगे। एक फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदा सीधा बुनेंगे।
इसी तरह से हम तीसरी सिलाई बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये राइट साइड से हमने तीसरी सिलाई बुन लिया है। ये वाइट कलर से जब हम बुनेंगे तो दोनों साइडों से हमें आगे की साइड से सीधा बुनेंगे, बैक साइड से उल्टा उल्टा सारे फंदे हम उल्टा बुनेंगे। जो हमने स्लिप किया है उसको स्लिप करेंगे इस तरह से। ये ग्रीन कलर जो हमारा है इसको, सॉरी फ्रेंड्स, इसको भी हमें बुन लेना है। यहाँ पे हम बैक साइड से जब वाइट कलर से बुनेंगे तो सारे फंदे उल्टा बुनकर कंप्लीट करेंगे। जो हमने स्लिप किया था इसको भी हमें बुन लेना है। इस तरह से बुनकर कंप्लीट कर लेंगे सारे फंदे। चौथी सिलाई है, ये हमने फोर सिलाइयाँ बुनकर कंप्लीट कर ली है। दो सिलाई हमने ग्रीन कलर से बुना था और ये दो सिलाई हमने वाइट कलर से। अब यहाँ पर हम तीसरा कलर ऐड करेंगे। ये हमारा पिंक कलर है। इस तरह से हम
अम्मी देखो पूरा वो
ये हमने एक फंदा स्टिच कर लिया है। एक फंदा ये बीच वाला जो ग्रीन वाला हमने तीन फंदा बुना था स्टार्टिंग में जो हमने स्टार्ट किया था जहाँ से रिपीट पैटर्न, ये बीच वाला फंदा जो हमने ये ग्रीन वाला है बीच में तीनों फंदों के, तो ये सेंटर वाला फंदा हम स्लिप करेंगे। फिर यहाँ से तीन फंदा यही पिंक कलर से हमें इस तरह से सीधा बुन लेना है। एक, दो, तीन। फिर ये बीच वाला फंदा जो है इसको स्लिप करेंगे। फिर यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन फंदा हम पिंक कलर से बुनेंगे। फिर एक फंदा स्लिप करेंगे। फिर हम तीन फंदा पिंक कलर से बुनेंगे इस तरह से। फिर एक फंदा स्लिप करेंगे। फिर तीन फंदा हम पिंक कलर से बुनेंगे। इसी तरह से हम अपनी पांचवी सिलाई बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये हमने पांचवी सिलाई तीसरा कलर लगाकर बुन लिया है। अब हम बैक साइड से रॉन्ग साइड से ये जितने भी हमने पिंक कलर से बुना है इसको हम सीधा बुनेंगे। धागा अपनी साइड लाएंगे, वाइट वाला हम स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे की साइड करेंगे, तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे। ये पिंक कलर वाला तीन फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे, फिर एक फंदा वाइट वाला स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर तीन फंदा सीधा बुनेंगे। इसी तरह से हम उल्टे की साइड से छठवीं सिलाई, ये हमारा सिक्स रो है, कंप्लीट करेंगे। अब ये यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया है। टू रो हमने इससे बुना था, दो सिलाई ग्रीन कलर से, दो सिलाई हमने वाइट कलर से, दो सिलाई हमने इससे पिंक कलर से बुना। छः सिलाइयाँ हमने कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ पे फिर वाइट वाला हम रिपीट करेंगे। वाइट कलर जो हमारा बेस कलर है इसको फिर से हम लगाएंगे।
अब यहाँ पे दो सिलाई वाइट कलर से बुनेंगे। तो यहाँ पे ये वाला फंदा जो है इसको हम बुन लेंगे स्टार्टिंग वाला, ये वाला फंदा भी हम स्टिच कर लेंगे। ये जो हमने स्लिप किया था वाइट वाला, इसको स्लिप बुन लेंगे और ये वाला फंदा भी बुन लेंगे। अब तीन फंदों में जो हमारा बीच वाला है इसको हम स्लिप कर लेंगे। तीन फंदा, फिर एक ही राइट वाला लेंगे, एक लेफ्ट वाला, एक बीच में जो हमने स्लिप किया था, इन तीनों को सीधा वाइट कलर से इस तरह बुन लेंगे। फिर यहाँ एक फंदा बीच वाला स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा सीधा बुनेंगे, एक दो तीन, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा सीधा बुनेंगे, इसी तरह रिपीट करेंगे। अब ये यहाँ पे हमने सातवीं सिलाई बुन ली है राइट साइड से। अब बैक साइड से ये जो हमने एक फंदा स्लिप किया है पिंक वाला, इसको हम स्लिप नहीं करेंगे, सारे फंदे उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। वाइट कलर से जब हम रॉन्ग साइड से बुनेंगे तो इसको हम सारे फंदे उल्टा ही स्टिच कर लेंगे। ये जो हमने स्लिप किया है इसको भी हम उल्टा बुनकर कंप्लीट करेंगे, सारे फंदे उल्टा स्टिच करेंगे। ये हमने आठ सिलाइयाँ बुनकर कंप्लीट कर ली है। वाइट वाला हमने बुन लिया है दो सिलाई। अब फिर यहाँ पे हम तीसरा कलर अपना ऐड करेंगे। तीसरा कलर जब ऐड करेंगे तो जो हमने नीचे रिपीट किया है वही हम इसके ऊपर रिपीट करेंगे। पैटर्न चेंज कर लेना है यहाँ पे। यहाँ पे हम बुनेंगे, ये तीसरा कलर हम लगाएंगे अपना। तीन फंदा जो हमने स्टार्टिंग में बुना था, तीन फंदा सीधा, वही हम रिपीट करेंगे इस तरह से। दो तीन, तीन फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे। ये बीच वाला फंदा इसके ऊपर वाला ये वाला स्लिप कर लेंगे, फिर तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे इस तरह से। तीन फंदा, दो तीन, तीन फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे। इसी तरह से हम अपना नाइन्थ रो कंप्लीट करेंगे। अब यहाँ पे हम नाइन्थ रो अपना कंप्लीट कर लिए हैं राइट साइड से। अब फिर हम बैक साइड से रॉन्ग साइड से उसी तरह रिपीट करेंगे। तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे, बैक साइड से भी तीन फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे, एक फंदा जो हमने स्लिप किया है इसको स्लिप ही करेंगे, फिर तीन फंदा सीधा बुनेंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे। इसी तरह से हम अपना टेंथ रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इसी तरह हम बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमारा पैटर्न बनकर आएगा। इसके ऊपर फिर वही हम व्हाइट वाला कलर रिपीट करेंगे, जैसे हमने नीचे बनाया है वही इसी तरह से हम इसके ऊपर भी वही रिपीट करेंगे। दो सिलाइयाँ व्हाइट कलर से बुनेंगे। बहुत ही ब्यूटीफुल पैटर्न है, बहुत ही ईजी पैटर्न है। आप इस पैटर्न को ज़रूर किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई करें। अगर आप बच्चों के स्वेटर में अप्लाई करेंगे तो बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको इसी तरह से नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। एक और वीडियो में मिलूंगी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.